Hello students, welcome to Faisal Concepts. Students, आपको चूँकि पता है हमने असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामिंग 8051 की स्टार्ट कर ली है, तो अब हम आज के टॉपिक में डिस्कस करने वाले हैं कि हमारे पास register का क्या कॉन्सेप्ट है असेंबली लैंग्वेज के अंदर, ऐड और मूव के जो इंस्ट्रक्शंस हम यूज़ करते हैं वो सारी चीज़ें हम आज के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं कि registers का हमारे पास क्या पर्पस होता है। तो registers को हम यूज़ करते हैं जो हमारी इंफॉर्मेशन है उसको टेम्परेरीली स्टोर करने के लिए। अब हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है वो क्या हो सकती है, हमारे पास अ बाइट ऑफ डाटा हो सकती है जिसको हमने प्रोसेस करना है, या एड्रेस हो सकता है pointing to the data to be fetched. तो ये हमारे पास सारा स्टोर हो रहा होता है register के अंदर। अब यहाँ पर हम कहते हैं कि the eight bits of registers हमारे पास जो शो हो रहे होते हैं वो डी सेवन से डी ज़ीरो तक शो हो रहे होते हैं। ये हमारे पास एट बिट्स के registers आ जाते हैं। यहाँ पर अब देखें हमारे पास registers हैं A B, A is accumulator, register B R zero to R seven. तो ये एट बिट्स के register हो गए, राइट। और नेक्स्ट हमारे पास हम कह देते हैं कि अब apart from the PC and DPTR हमारे पास ये सारे registers होते हैं एट बिट के, और ये सारे हमारे पास यूज़ हो रहे होते हैं मूव और ऐड इंस्ट्रक्शंस के अंदर। तो ये सारे हम आगे चल के अब यूज़ करते हैं कि हम किस तरह से मूव इंस्ट्रक्शंस के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अब हम कहते हैं कि आ, अब मूव ए फिफ्टी फाइव एच, यहाँ पर हम क्या करते हैं कि अब ये हैश तो यहाँ पर कह रहा है कि इस सिग्निफाइज कि अब ये कोई हमारे पास वैल्यू है। एक्यूमुलेटर में मूव कर दी 55, अब आर ज़ीरो है, एक्यूमुलेटर के कंटेंट मूव कर दो आर ज़ीरो में, फिर एक्यूमुलेटर से मूव कर दो आर वन में, फिर एक्यूमुलेटर से मूव कर दो are to में। तो ये इस तरह से हम यूज़ करते हैं मूव इंस्ट्रक्शंस और डिफरेंट हम register से डाटा एक्यूमुलेटर में और एक्यूमुलेटर से डाटा हम register में मूव कर सकते हैं। इसको हम ऐड इंस्ट्रक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। वो किस तरह से, यहाँ पर आप देखें कि आपने एक्यूमुलेटर ए में पहले कोई वैल्यू मूव कर दी 25 और फिर उसमें आपने कोई वैल्यू ऐड करनी है तो 34 आपने एक्यूमुलेटर में ऐड कर दी। तो इस तरह से आप registers को यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट मूव ऑपरेशंस के लिए और ऐड ऑपरेशंस के लिए भी, सब्ट्रैक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। डिफरेंट आप मल्टीप्लिकेशंस अगर आपने परफॉर्म करनी है या डिविजन्स परफॉर्म करनी है, अमूमन वो हम परफॉर्म करते हैं ए और बी के दरमियान, राइट। दो हमारे पास जो ऑपरेंड्स होते हैं उनमें परफॉर्म करते हैं, जो मोस्ट कॉमनली है हम उनको यूज़ करते हैं मूव के लिए और एडिशन के लिए यूज़ करते हैं, सब्ट्रैक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। आगे चल के हम उसकी भी एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। I hope so आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप में से किसी का भी कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में वो हमसे पूछ सकता है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।